नमस्कार दोस्तों मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूँ आपका यूनिक इस्टेडी सर्किल बाई दीपक कुमार चैनल पे दोस्तों अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथ ही बैल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ने बूले जिससे दोस्तो आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे इसके अलावा दोस्तो अब तक की सभी क्लासिस आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर जा करके आरसगरवाल मैथ का जो सेक्शन बना है वहाँ पर देख सकते हैं दोस्तो जैसे कि आप तक जानते हैं हम पढ़ रहे हैं इस क्लास में आरसगरवाल मैथ्स और दोस्तो फिलाल हमारा टोपिक चला हुआ है अनुपात तथा समानुपात और दोस्तो इसी करम को आगे बढ़ाते हुए आज हमारा पहला कोश्चन है कोश्चन नमबर 21 जो की एक्सरसाइस से हैं अब तक हमें एक्जामपल कर चुके हैं और कुछ भी इस कोश्चन कर चुके हैं तो चलिए दोस्तो आज ये class हम इस question से शुरू करते हैं तो देखे दोस्तो जैसे कि हमने अब तक समझा है और उमीध है आपने कल तेक्टी वीडियो देखी हुई है तो दोस्तो देखे जैसे कि हमने कल भी कहा था तो समझानुपात का मतलब है कि ये दोनों अनुपात कहीं न कहीं कहा है बराबर है तो दोस्तो यहां बराबर का चिन लगा हो चाहिए समझानुपात के लिए चार विंदिया लगी हो इस तरीके से तो दोनों का यह की meaning है, आप यहां बराबर भी लगा सकते हैं, इसके अलावा दोस्त हमने कहा, कि अगर यह नुपात क्या होते हैं, बराबर होते हैं, और इनमें एक relation होता है, कि बीच-बीच वाली संख्याओं की गुणा, और बाहर बाहर वाली संख्याओं की गुणा, क्या यह काम भी इस सवाल में और एक्ष्टा कर सकते हैं, दोनों तरीके से हम देख लेंगे, फिलाल देखे, इसको डारेक्ट करते हैं, इसी तरीके से, दोस्तो इसमें क्या है, कि 1 वटे X, और दोस्तो गुणा 1 वटे X, बराबर दोस्तो इस एक वटे 5 के, और गुणा 1 वटे दोस्तों एक पॉइंट कितना दो पांच के इस तरीके से तो दोस्तों क्या ये बात सब्सक्राइब आपको अच्छा ये बता हो जैसे कल भी हम कह रहे थे कि हमने ये वाली गुणा इधर लिख ले जया बाहर वाली गुणा इधर लिख ले कोई फरक नहीं आता लेकिन हम जब क्यें बहारवाली संख्या 1 वटt 5 की और इसकी गवुना इधर लिखी मैं कर देता हूं या पर दोरियू 1625 यहीं खी का था? ठीक है और इसके अलावा दोस्तों 2 पये था पॉंइंट पहले हमने क्या कर रहा है 5 के और 125 सीधे गुना करते ही जो कि इतना हुआ 625 वा दोस्तों आप करके देख लें तो दोस्तों दो अंगों के पहले पॉइंट है तो इसका मतलब यहां पर पॉइंट आ जाना चाहिए अब बताओ दोस्तों इसकी गुणा इधर हुई क्रोस में इसकी गुणा इधर हुई तो 25 का वर होता लेकिन यहां पर पॉइंट था तो दो अंगों के पहले पॉइंट है इसलिए इसमें किसके आवगा दोस्तों एक के एक अंग के पॉइंट आ जागा और वर्ग हटके होगा तो इस तरीके से भी बात हमें समझना जाएगी ठीक है दोस्तों तो कुल मिला के एक समान कितना है दोस्तों दूसरी बात में यहां पर यह कह सकता था दोस्तों कि अगर यहां पर जैसे एक बटे पांच है अनुपात एक बटे एक पॉइंट दो पांच है तो दोस्तो इसे एक बटे पांच क्योंकि सारे के सारे दोस्तों सारे के सारे एक के बटे में दोस्तों क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं ये बात में बस जानकारी के लिए भी पता होना जरूरी है दोस्तों चाहिए आप इस मैं थड़ से ना करें पर आपको पता हुने चीए कि अगर एक ही संख्या ऊपर है चाए 2-2 होता चाए 3-3 होता तो दोस्तों आप इन है केवल और सारी विमान कटी विमान के ऊपर एक ही मानना जा सकता था और यहां पर जाशें यहां पर लिखा जासकता था कि 5 नुपाथ यहां ब्राबर होगा एक सब्सक्राइब सकते हैं लगा दिया रखा दिया और यहां ने दोस्ति में आ रही है ठीक है तो एक विटिए पांच नुपाथ नीचे नीचे वाड़ा एक खटा दो पर से क्योंकि धर भी एक है यहां भी है करते चारों की चारों संख्याओं पर एक है तो दोस्तों पांच नुपात एक बरावर एक पॉंट पांच हो गया थोफ़क्र mi भी दोनों तरीके भी आपको अच्छे से साफॉत में होंगी थो बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल थो अगला सवाल समझते हैं तो देखिए अगला सवाल है 22 अर्वाओं कहा heathक साथ 5 विस यह पोइंट तो साथ 5 अनुपात एक्स चारविंद्य हैं दोस्तो समानुपात पांच अगर अगर दिया है तो इसे बराबर की तरह आप ले सकते हैं दोस्तों हमें क्या पता लगा है इसके लावा कि हम इसमें क्या कर सकते हैं कि इसके प्रोड़क्ट ऑप मीं इसको प्रोड़क्ट ऑफ एक्स्टीम जोस्तों मतलब है मेरा कहने का कि बीच वालीunder कर रिख्र और बाहर संध्राओं की गुना क्या रख सकते हैं बराबर और दोस्तों हम उसकी गुना इधर लिखते हैं बराबर से हैंना LHS कह सकते हैं इसको है लेफ्ट हंड साइड में बाइं हाथ की तरफ दोस्तों उसमें दिखते हैं जिसमें X हो दोस्तो, तो किसम है? बीच वाली संख्याव में, तो दोस्तो X गुना कितना? 5 लिखा हमने आपे, और दोस्तो यहाँ पे क्या लिख देने हैं? तो दोस्तों यहां पर क्या है, दो डिजिट के पहले पॉंट है, इसलिए दोस्तों किया विधा याँ sm अ एक पहले होतादा तो दस हता दोस्तों तीन के होता तो एक जार आ जाता तीन यूरो मतलब, तो देखें दोस्तों क्या करें है,पच्चीस से काटोamation 25 के 100 और दोस्तो 25 ते 75 अब इसे काट दो दोस्तो 4 दूनी 8 करके इस तरीके से अब बताओ दोस्तो कितना हुआ 3 दूनी 6 और बटे में दोस्तो कितना 5 दोस्तो 6 बटे 5 कितना हो जाएगा दोस्तो बता सकते हैं आप 5 एकम 5 पांच 5 दूनी 10 दोस्तों उम्मीद है भाग आपको सवन आई होगी टैक्स कमान कितना होगा दोस्तों एक पॉइंट दो जो कि आपके दोस्तो C का एक बटे 5 हो तो अगर ऐसी स्थिती हो तो A अनुपात B अनुपात C बताओ तो दोस्तो अगर ऐसी situation है तो दोस्तो जैसे कि हमने पहले बात किया चलिए मैं यहां संख्या का इस्तावाल कर लेता हूं दोस्तो अगर A बटे 2 हो मान लिजे B वटे 3 है मान लिजे C वटे 4 है तो दोस्तो हमने समझा है कि A अनुपात B अनुपात C यहां पर दोस्तो बते के मान अपनी अर्था 2 अनुपात 3 अनुपात 4 यह मान हो जबेंगे दोस्तो ठीक है यह डारेक्ट अनुपात हो जबेगा तो दोस्तों अगर हो सके हैं तो हम इसी स्थिती मिला सके हैं देखे दोस्तों एक तो चोईसी होई हमारे पास या फिर दोस्तों अगर जैसे कि हमें पता है कि ये भी हमने एक ढख ढखिया नियम की कल बात करे थे कुछ ऐसा कुछ हो तो कि दोस्तो 2A बरावर किसके दोस्तो 3B हो और दोस्तो कितना हो 4C हो तो दोस्तो ऐसी इस्तिति में भी हमने समझा कि यहाँ पर दोस्तो A अनुपात B अनुपात C कैसे आता है A को ढख लीजी इनकी गुणा कर दीजी B को ढख के इनकी गुणा कर दीजी सी को ढखके इनकी गुणा कर दीजिए तो अनुपात आ जाता है खेर दोस्त में कहना चाहता हूं कि अगर देखे इसको कैलकुलिसन लेके हमने इस रूप में बनाया तो इस तरीके से हम अपना अंसर दे सकते हैं दोस्तों अगर हम बटे बटे में संख्या रख लें ए बी सी क में संख्या गायब कर सकें दोस्तों ऐसी गालकुलिसन अगर हम करें तो दोस्तों जो बटे में होगा वह हमारा आंसर होगा और या इसके अलावाद दोस्तों अगर आपके मान पाय यहां गालकूलिसन को किस विए में लेके बढ़ते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपकी calculation है ना कौन किस तरीके के form में आप इसको change करना ज्यादा comfortable समझेंगे जो आपको आसान लगे उस रूप में इसको लेके आगे बढ़ जाएए तो देखें दोस्तों यहाँ पर मैं बात करेंगे तो का कहते हिसiest परित्व कितना कितने इस तो दोस्तों यहां पर देखें कि क्या है विधो यहां कितॉंश्ट्री पांच अर्ट पांच और च्य स्पिश्चों पांच आए़ जोस्तों सब्सों परियास किया था इस सवाल शेंद कोई लएना नहीं है करत démocrate को अब देखें दोस्तो इस इस्त्थी में हाँ दोस्त आपके डिशे कpoint ऑक आफ डिशे की शक्काद कशार हो । अगर आप नीचे की संध्य कि और दोस्तो यहां कितना वी बटे दोस्तो कीटना w e 5 तो दोस्तो तब आपको यह जीरो काट सकते थे ए सकते थे और सिम्टें क्या है दोस्तों पांच है अड़ी ऐसा है दोस्तों अब समझ एक topics इस्थथी बिल्कुल इस पश्ठ है 10.5, 4.5 पांच कहने में बस एक छोटी समस्या है इसका अंसर कि यहां एक साथ गुणा में क्या है तीन है अगर यह तीन नहों तो दोस्तो बटे के माना अपने यह आंसर हो जाता एक मान गुणा में है दोस्तो अब इसका क्या करें तो दो यह दोइं दोस्तों कियो कर रहे ही हैं मैं पता हुणा है उसके बारे में आपके हो Nक्रजा क्षैन कि चाहिए इसका पद हैं दोस्तों सब में गुना होगी, तो दोस्तों तीन की गुना यहां भी होगी, इसका मतलब दोस्तों तीन की गुना इस बटे में चार में भी होगी, और इसका मतलब दोस्तों तीन की गुना इस पांच में भी होगी, ठीक है दोस्तों, तो सारी जहां होनी है, अब यहा जैसे दोस्तों यहाँ पर अपने आप ही गुना करनी पड़ी क्योंकि ऐसा रूल कहता है कि आप एक जहाँ पर अकेले गुना नहीं कर सकते अगर दोस्तों आपकी ऐसी स्थिति है कि इधर A है और इधर B है और आपको दोसे गुना करनी तो A बनाना तो दोस्तो अटमेटिकली हाँ दोसे गुणा करनी पड़ेगी दोनों साइड में ही गुणा की जा सकती है जैसे दोस्तो कहीं जोड़े तुमां गटाना जरूरी है तुमां गटाना जरूरी है अगर बरावर लगा है तो हर पद में करनी गुणा जरूरी है तो दोस्तों ये बात दिमाग में रखे यह है आगे भी काम आएगा तो दोस्तों देखें क्या बचा A बटे 10 बरावर दोस्तों कितना B बटे 3 चोक 12 और दोस्तों C बटे कितना 5 ती 15 अब बताएए दोस्तों क्या हम कह सकते हैं कि बटे के अमान अपने के हिसाब से दोस्तों A अकेला, B अकेला, C अकेला उपर और बटे महन के ये 10, 12 और दोस्तों कितना 15 इसका मतलब दोस्तों A अनुपात B, अनुपात C कितना हुआ दोस्तों 10, अनुपात 12, अनुपात 15 तो कितनी सहज़िता से इस निमां के अनुसार हमने आश्जा निकाला दोस्तों, और कौनसा बैट रहा है दोस्तों। यह बैठ रहा है ना, 10, 12, 15, 15, 15. अब दोस्तों, अगर आपके दिमांत में यह बात आई, कि नहीं, अगर वो ढके रखे अनियांवाली स्थिति में कैसे बदल सकते थे दिमाग मताई आता है भीज़क आप ऐसे करना चाहते हो तो दोस्तों उसको भी एक बार देख लेते हैं कि क्या थी स्थिति तो हम यहां पर थे दोस्तों कि A और का का मतलब दोस्तों कितना 30 और बटे दोस्तों कितना 100 और और दोस्तों गुणा और दोस्तों कितना 25 बटे 100 और यहां पर क्या लिखेंगे हम सी की गुणा एक में और यह तो लाइन आपको यहां पर भी सम्झे में आई गई होगी तो वही है दोस्तों जो यह लाइन थी पहली वही लिखी मैंने आप अब बताओ दोस्तों मैंने कहा जैसे हम यह काट सकते थे और किसी भी संख्या से दोस्त हम उपर गुणा कर सकते हैं किसी भी संख्या से हम नीचे गुणा कर सकते हैं तो दोस्तो अगर हम यह नीचे की संख्याई कतम करना चाहते हैं पहले हमारा टारगेट इन्हें कतम करने का तो इनका LCM क्या बैटने वाला है दोस्तो सो LCM वो जिससे तीनो संख्यास है जो कट जावे तो दोस्तो सो कट जावेगा और इसका मतलब अगर हम सो से गुणा करें तो दोस्तो इसमें भी करना पड़ेगा उपर करना चारें ना ताकि नीचे से कटे तो उपर गुणा गर यहां करी तो दोस्तो यहां पर भी करनी पड़ेगी और दोस्तो इसके अलावा हमें यहां पर भी गुणा करनी पड़ेगी दोस्तो पड़ती एक पद में करनी पड़ेगी जैसे तीन के गुणा हमें यहां पर भी करनी पड़ेगी पर भी सो गया अब बताए दोस्तों पांठधों ने कितने इंतास इस तरीके से 20 समझें दोस्तों यहां कितना है 30 से भी संक्या कर सकते हैं तो क्या बर किसी भी संक्या से भाग भी कर सकते बिल्कुल दोस्तों ये 35, 25 और 20 किस संग कैसे कट जाएंगे दोस्तों पांचंग 30 दोस्तों कितना 25 और यहां कितना दोस्तों पांचंग 20 तो दोस्तों इस इस्तिती में 6 बरावर कितना दोस्तों पांच भी और बरावर दोस्तों कितना 4 तो ये इस्तिती आई अब दोस्तों यहां ढक्डाकिया नहीं हम लगाूं जबाओ चलो एनुपात बी अनुपात S बताएंगी तो दोस्तों फांचो ए go that a चिपा ओ इनके घुना तरब फांचो कई थी। ऑब देखे दोस्तों भी के लिए क्या करेंगे इसको चुपा लेंगे और चार चिक दोस्तों कितना 24 हो गया अब बताओं दोस्तों हूसक्रोन भड़ी साब है दोस्तों से कटेंगे। जो सक्रों कटके दूस्तों दस दोस्तों बारा दूर्डamente 24 और 2 से कटके कितना दोस्तो 15 दोस्तो 10 नुपात 12 नुपात 15 दोस्तो हो सकते हैं यह बड़ा हो गया यह चोटा हो गया जो भी मतलब आपको लग सकता है लेकिन दोस्तो मेरा बताने का मतलब यह है फिलाल जब ऐसे कोश्चन करें तो हम हर कैलकुलेशन के दृष्टिकॉन को स बढाने के दें दोस्तों अगर रुकेंगे नीन सवाल में टाइम जादा नहीं लगता सोचने पे जाधा टाइम ख्राब हो जा तब जादा समय ख्राब होने का गुझाज बैठती है, खेर दोस्तों बढ़ देंगे अगले सवाल पर, तो आएए दोस्तों इस सवाल को देखते हैं, देखें, ऐसा सवाल हमने कल भी दिखा, और आप भी से समझने का परियास करते हैं, दोस्तों कहा यदि X प्लस Y अनुपात, यहां पर क्या है दोस्तों अनुपात, X म अगर हम पिछले किसी कोशिशन से तुल्ला करें, दोस्तों अकर यहां पर कोई अनुपात पूछते थे, तो अक्सर वो ऐसा होता था, जैसे X अनुपात Y दे दिया, है ना दोस्तों, या फिर कहलो X बटे Y दे दिया, ऐसा दे थे और हम डारेक्ट X का मान अपना, X का मान उ होती सहुलियत हमें हो जाएगी, दोस्तों हम ऐसी चीज के रूप में मान प्राप्त करना चाहेंगे इसका, कि दोस्तों X का मान भी पता लग सके और Y का भी मान पता लग सके, अब देखिए हम क्या करने वाले हैं दोस्तों, देखिए यह क्या है, X पलस Y बटे दोस्तों, कि इतना चाहरवटे ही, अब देखिए दोस्तों, मैंने कलना इसमें आपको दो तरीके बता है, ऐसे सवाल में, कि दोस्तों या तो आप क्या कर लीजिए, क्रोस उगना कर लीजिए, और X बटे वाई तब भी आ जाएगा बड़ी सहलता से, और दोस्तों अगर आपको याद है एक परमे बताई थी, योगांतर परमे, जिसे कॉंपोनेंडो एंडिविडेंडो भी आप कहते हैं, अगर आपने सुना हो या ऐसा कभी पढ़ा हो तो, खेर दोस्तों, मैं ये कहना चाहरा हूँ, आपको हो सकता है, आपको पता ही हो, लेकिन दोस्तों, यहाँ पे आप तर जाद अच्छा लगा, इसलिए मैं दोनों ही आपको एक बार बता दे रहा हूँ, दुबारा से, देखें दोस्तों, क्रोस कर देते हैं, और एक की गुणा एक्स में कर दी, और प्लस एक की गुणा दोस्तों किसमें कर दी, य में, इस तरीके से क्रोस किया, और दोस्तों चार की गुना एक्स में तो चार एक्स कर दिया और दोस्तों वाई में किया तो दोस्तों कितना चार वाई इस तरीके से करा अब देखें दोस्तों यहां पर क्या है एक्स है और दोस्तों यह चार एक्स है मतलब करने क्या वाले है कल विक जैसे हमने कल बात की रोज गुना करन ऩुट जाते हैं सवाल पिस अगर प्रफर आखर कि तरफ जाये तो दोस्तों दिए खिंग किसमा ओंगा माइनस में अभ देखें दोस्तों यह प्लस का एक्स है यहां पर क्या है दोस्तों कुछ नहीं प्लस का मननेगे है यहां किया है दोश्त मैनस मैनस के सा लेकिन दोश्त चिन बड़ी संधा बमार तो इससे स्थिए ममारे जैने सबाहर अगर दोनों मैनस धो जूदेंगे जरूर लेकिन माइनस करें यह चार दोष्त यह क्यामन जाणा ऑफ 37- 요 तो दोस्तो एक्स यहां पर यह एक्स दिख रहा है आपको और दोस्तो यह बटे में वाई लेंगे कहीं बार कर चुके हम ऐसा और दोस्तो यहां पांच और बटे में दोस्तो कितना इती तो दोस्तो एक्स बटे वाई बराबर कितना आगे है पांच बटे तीन तो दोस्तो इस और योगांतर पर्मिय में दोस्तों हमने बताया कि अगर दो इस परकार के जो भिन हैं या अगर बराबर हैं तो दोस्तों दोनों तरफ आप एक नियम लगा सकते हैं तो दोस्तो अगर यहाँ पर क्रोस की बिजयागर में यह नियम लगा लिटा और यह नियम हम कहाँ पर लगाना ज्याद अच्छा समझेंगे दोस्तो जहाँ पर वही चीज यहाँ पलस में और यहाँ क्या हो दोस्तो माइनस में हो, तो हम यहां कैसे लगाएंगे, देखे, यहां पर यह क्या है, यह दोस्तो अपर वाला क्या है, अंस है, और दोस्तो यह क्या है, यहां नीचे वाला, है न, हर है दोस्तो, तो दोस्तो यह, देखे, देहां से समझेंगे हैं, अंस, दोस्तो एक्स प्लस कितना वा साद आए यहां पर यहां तो डूस्त क्या लगना ड़ा ना होना कहीं कि उसके लिए थोड़ा सचेत होना बहुत जरूरी है कि दूस्तों यह बात asse भूल नहीं सकते अगर माइनस किसे बाद अगर दो तीन संख cellphone के सा यही चीज हमें इधर करने पड़ेगी unz क्या है दोस्तो 4 है और हर क्या है दोस्तो 1 है और दोस्तो ऐसे ही बटे में है ना 4 माइनस कितना 2 बटे में दोस्तो तो देखे दोस्तो इस तरीके से हमने यहां पर यह बस जोड़ा घटा या काट दिया तो एक्स बटे वाई कितना यह दोस्तो पांच बटे तीन आपको जो बहतर लगे दोस्तो एक्स बटे वाई निकालने के लिए पूस विधी का इस्तमाल करें खेर फाइनली हमें यहां से दोस्तो कहां पर पोज़न था एक्स बटे वाई पर यहां पर देख लिए यहां पर दोस्तो बटे के मान अपने यह निकालन हम पांच और वाई का मान क्या रख सकते है तीन और दोस्तो में मान किसका निकालना था मान तो इसका निकालना था यह तो हम यहां पर समझ रहे थ पलस कितना दोस्तो वाई स्कुरा है और बटे में दोस्तो कितना एकस स्कुरार माइनस वाई स्कुरा है और हम अब तक बात कर रहे हैं दोस्तों कि क्या यहां पैसे हम डारेक्ट मान रख सकते हैं यहां पैसे हम यहां पात है डारेक्ट मान रख सकते हैं बटे के मान अपने ल लिखाया है हम तीन धेका दोस्तों उन्मीद है यह बात आप संज में आगी अब बताओ दोस्तों 5 कावर कितना हुआ 25 और दोस्तों 35 कितने डोस्तों सोडा आप दोस्तों कितने इसोड़ा आप दोस्तों यह थीए से कटके दोस्तों सत्रा और दोस्तों कितना दोस्तों सत्रा बटे आठ कितना लिख सकते हैं सत्रा अनुपात आठ दोस्तों देखिए हमने बहुत डिटेल में सवाल को किया उमीद आपको बहुत अच्छे से किलियर होगा इसका अंसर दोस्तों सत्रा अनुपात डी कहां लिख को है बराबर 12 अनुपात 19 हो तो एक्स अनुपात वाई का मान क्या होगा तो दोस्तो हमें करना क्या है हमें एक्स अनुपात वाई का मान बताना है अब देखिए दोस्तो समझते हैं यहां पर यह वाली इस्तिति हैं यह बटे में दोस्तो देखिए जैसे कि हमने कहा एक तो हम कार के सवाल में यह जो ₹ जी सेम है एक बार एक बढ़ वह दोस्तों उपर हो और वही नीचे बस उन माइनस दोस्तों कितना 3y स्कूर और बटे दोस्तों कितना 2x स्कूर और प्लस दोस्तों कितना 5y स्कूर और ब्रावर कितना दोस्तों 12 बटे कितने 19 इस तरीके से अब देखें यह यहाँ पर और यहाँ पर तो 19 चोग छंतर दोस्तों है ना छंतर x स्कूर और दोस्तों 19 ती कि वाइ स्कार ये गुणा आपको संद्वारी है दोस्तो बड़ा सिंपल सा विए है देखे चाहे तो आप इसमें एक लाइन और बढ़ा लीजे दोस्तो क्या बहला ये 19 जाएगा दोस्तो इसकी गुणा में मतलब कि 19 की गुणा में किस से हो रही है दोस्तो चार एकस स्कार माइनस तीन वाइ स्कार में ठीक है दोस्तो और यहां भी बारा की गुणा में जाएगा ये वड़ा ये वड़ा गुणा में इनके बारा गुणा में दोस्तो कितना दो एकस स्कार और प्लस पांच ये वाइ स्कार और दोस्तो हमने करा क्या है 19 की गुणा चार में यहाँ पर कुछ नहीं है तो दोस्तो क्या माननेंगे पलस और इसको इधर लाके क्या करेंगे दोस्तो माइनस दोस्तो माइनस के 24 एक्स स्कूर अब देखे दोस्तो यहां कितना है यह 60 Y स्कूर है ना 60 Y स्कूर है और दोस्तो यह है यह यह बराबर से दोस्त जैसे 299 में से common निकल गया हो और दोस्त बस 699 में से 24 घटेगा और वो संख्या यहां पर गुणा में लिखे जागी तो 6 में से 4 गए दोस्त दो और 7 में से 2 गया कितना दोस्त दोस्त पांच तो दोस्त इस तरीके से क्या बचा 52 x square ठीक है और इसी तरीके से यह समझे कि y square y square तो दोस्तों तो साथ में रहे बस ऐसे जैसे जिसा कोमन निकल के आगे हो वाइस स्कार अब साट रस तावन जोड़ेंगे दोस्तों साथ साथ जीरो साथ दोस्तों छह पांच ग्यारा दोस्तों यह इस तरीके से अब देखें क्या हुआ यहां x square है दोस्तों यहां y square है इसे में बटे में लुआ और इस बावन को इधर बटे में तो दोस्तों x square है और बटे मेर्म है दोस्तों वाई स्कॉर्ण और यहां पर दोस्तों कितना 170 और दोस्तों नीशे कितना ये यह ज़ा यहां दोस्तों इ той दो लिखा आपने अब बट दोनों संख्या किसे कटेंगी 13 से कटेंगे कितना हो बताऊ यह वर्गिमольш नो का कितना दो सकते हैं किस अनुपात. दो तो दोस्तो महारा सवाल का ऐंसर कितना आया तीन अनुपात दो आया रो सी हो गया तो बढ़ अगले सवाल पर तो द X अनुपात Y का मान बताईए अब दीखे दोस्तो ये देखने में बढ़ा ही अठ पटा सा लगीगा ऐसा भी नहीं लग रहा कि हम क्रोस वरोस करके कुछ काम कर ले दोस्तो अखिर क्या है दोस्तो अखिर बिल्गूल basic की मैं बात करूं सबसे पहले तो दोस्तो ये formula पर बेस्ट है देखे दोस्तो एक formula है जिसे हम जानते हैं formula है एक plus B का whole square ठीक है दोस्तो क्या होता है formula A square plus B square और दोस्तो कितना 2 A B तो दोस्तो दर असल ये जो चीज है ये वाली ये देख रहे हैं आप ये वाली ठीक है दोस्तो ये वाली इस्थिती यहां पर है कहीं ने कहीं ठीक है अभी मैं आपको दिखाऊंगा थोड़ा है तो दोस्तो इससे तुलना करनी है आपको ध्यान देना है कि दोस्तो दर असल ये x square है अगर आप इसे x का ऐसे whole square लिए तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तो ये 4y square आप 4 को पता ही आपको 2 cover होता है y y cover गए तो दोस्तो अगर घट्टा लिखना चाहें 4y को तो हम 2y का whole square इस तरीके से इसा लिख सकते हैं ठीक है दोस्तो देखें a square जैसे ये a square plus दोस्तो कितना b square और दोस्तो ये जो प्लस का इधरा के क्या हो जागा माइनस के फिलाल से आप 4xy लिखें और बरावर कितना दोस्तो कितना क्या बचेगा जीरो बचेगा दोस्तो ठीक है तो दोस्तो यह वाड़ी स्थिति यहां पर है अब देखें एक जहां क्या है दोस्तो ठीक है तो x square y की जहां है 2y square है यहां 4y square था जिसे मैंने ब्रेकिट में 2y square लिखा उमीधेवासन में आजए आरहे हैं आपको तो 2 y square और दोस्तो यहां पे देखे देन दिजेगा 2 चाहिए फर्मिलर में क्या हैं यहां 2 है तो दोस्तो यहां तो 4 लिखा है तो दोस्तो इस 4 को हम क्या लिख सकते हैं दो गुना 2 लिख सकते हैं और फिलाल एक 2 चाहिए तो एक दो अभी बच्चा हुआ है यह ध्यान रखें दोस्तो उसके बाद A है उसके बाद क्या A है और A का हिसाब हमारे हिसाब से क्या लग रहा है दोस्तो X है दोस्तो यहां कितना वगए X उसके बाद दोस्तो Y लेकिन Y नहीं दोस्तो B के जहां क्या है 2Y है तो दोस्तो एक दो बचा भी होआ है यह हमें पता है और बराबर कितना दोस्तों जीरो अब ध्यान से तुलना करिए कि सारी वेभसता सही होगी है क्या A के स्थान पर X square है क्या B के स्थान पर 2Y का square है क्या माइनस 2 A के जहाँ X आया और B के जहाँ 2Y है तो बिल्कुल है दोस्तो बराबर 0 तो दोस्तो अगर ये स्थिति यहाँ पर है तो दोस्तो इसका मान ये होता है तो क्या इसी हिसाब से इसे लिख सकते हैं देखे दोस्तो क्या लिखना हमें A-B का होल इसका है जिसका मतलब हमें A का पता करना पड़ेगा तो तुलना करें दोस्तो तो A के स्थान पर क्या है X है और दोस्तो B के स्थान पर क्या है 2Y है और दोस्तो अगर मैंसे A माइनस B के हिसाब से लिखूँ तो दोस्तो A, A मतलब क्या X और दोस्तो बीच में क्या माइनस और B क्या मतलब दोस्तो 2Y कब वर्फ दोस्तो कितना zero ठीक है दोस्तो? अब दोस्तो zero को zero करहे वर्फ लिख सकते हैं और वर्फ से वर्फ घटा भी दिया दोस्तो एक बाद होता हो एक्स माइनस 2y बराबर किसे के आगा है? Zero के आगा है तो दोस्तो अब दिखे जैसे यह प्लस का इधर था यह इधर आःके माइनस वा तो यह माइनस के इधर जाए क्या हो जाएगा प्लस तो x बरावर कितना दोस्तो 2y यह पहले तो बात यह हुई लेकिन दोस्तों एक प्रसेंट हमाल लेते हैं कि हमारे दिमाग में यह बात नहीं आई और एकदम से नहीं पहचान पाई कि यह फॉर्मुले का कुश्चन आ गया तो कैसे पिक करें तो दिक्कत वाली बात हो सकती है तो दोस्तों कहीं ने कहीं हम यह बात भूल नहीं सकते कि हमें किसका मान चीए एकस नुपात वाई का और यह उप्सन किसके हैं दोस्तों एकस नुपात वाई के तो दोस्तों इनमें पहला मान अगर इस इस उप्सन के हिसाफ़ से देखे तो पहला एकस क्या है दो है वाई कित को है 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 और फुरस कितना ठाई है एकस बराबर во य बराबर 1 दोस्तो अगर यह मान सही है यह बराबर ाकरी खार से में भी और इससे में भी और बराबर से उससाइड में भी डाइहात छht में भी दोस्तों ठीक है तो अगर यह दोनों ही मान बराबर हुए तो दोस्तों यह उपसें बिल्कुल ठीक है और नहीं हुए तो दोस्तों को यह ओर ठीक होगा तो देखें दोस्तों X के जहां हम क्या लिखें दो लिखें यहां क्या लिखें दोस्तो दो लिखें तो दो लिखा दोस्तो और Y के स्थान पर क्या लिखें दोस्तो हम एक लिखें तो एक लिखा दोस्तो और यहां पर दोस्तो कितना लिखना है दोस्तो यहां क्या लिखेंगे हम दोस्तो एक लिखे है आपको अच्छे से पता है बिलकुल ठीव मैं नहीं करने दोस्तों यह एक दोंगों तो हैं दोस्तों कि किस मान से हैं दोनों पराबर हमें इसे साइद आप मेंटली सोल कर सकते हैं तो आपको यह सारी चीज़े करने के कोई खास आप शेक्ता नहीं थी दोस्तों इस वाले option सवाल में आप option पर जा सकते हैं बैतर धांस यह आपका हो जाएगा इसे जो एक बैतर तरीका होता है ना option विधी कई बार कुछ बच्चे तो प्रैक्टिस करकर करके खुद को option वाली method से जाद अच्छा मानते हैं कि option से बहुत अच्छे से पता लग जाता है देखिए दोस्तो एक्जाम में approach है अप्रोच लगा सकते हैं सीखते हैं यहाँ पर method सीखते हैं सारी जानते हैं यदि 5 x square माइनिस 13 x y गाल singular 0 हो दोस्तों तो हमें x अनुपात y बताना है तो देखें दोस्तों यहाँ पर इस बार क्या है कि एक समय करना है दोस्तों और इसमें हमें x अनुपात y बताना है और अगर हम गोर से देखें दोस्तों तो यहां परतेक option में दो-दो answer हैं मतलब परतेक में ना हो दोस्तों इसमें दो है इसमें दो है यहां केवल केवल कहा गया है तो दोस्तों इसके दो answer होने की पूरी-पूरी संभावना है क्योंकि यहां पर x की power कितनी है दोस्तों दो है तो इसलिए दोस्तों दो answer होने की संभ करण का, है न, इसी परकार से, कि जितने घात की समिकन हो, उसके उतने ही solution होते है, जब एक नियम है प्रोपर, तो खेर दोस्तों हम बात करें, फिलाल, इसके दो solution हो सकते हैं, तो या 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 या, इसका answer हो सकता है, तो एक तो तरीका यह है दोस्तों कि यह मान xy के हैं यह रखें लेकिन उसके साथ हमें यह भी चेक करने पड़ेंगे साथ-साथ यह दोस्तों यह रखें तब यह भी चेक करने पड़ेंगे ऐसा कि इसलिए दोस्तों कि यह जो केवल वाले आंसर है केवल दो अनुपात एक और आपको प्रिशान ना करें या फिर दोस्तों हम क्या करना आनाच चीए फैक्actor करना आना चाहिए तो जली दोस्तों इससे देखते हैं कि फैकٹर कैसे होता है फैक्टर वैसे आपने सिखे भी हो जोड़ के 5 आए तो 3 दोनी 6 3 और 2 5 ही होगे दोस्तों कुछ ऐसा है ठीक है तो यहां पर X होता था बस साथ में इसमें क्या है दोस्तों वाई भी लगा हुआ है तो लेकिन प्रोसेस वही रहेगा सेम कसे हम ध्यान रखेंगे दोस्तों सबसे पहले हम 6 की गुणा किसमें तो दोस्तों क्या आप मिला हमें 30 मिला ठीक है अब 30 के दोस्तों ऐसे टुकड़े करेंगे यहां पर क्या है यह क्या है दोस्तों प्लस है तो उन टुकड़ों को जोड़के प्लस का मतलब जोड़ना होता है न दोस्तों जोड़के कितना है यह वाला गुणांक X Y की गुणा सब्सक्राइब कि कि इस चिन का बड़ा मेहत्व है अगर यहांपर क्या है तो दोस्तो 10 तीए 30 10 गुणा 3, कितना होता है दोस्तो 30 और यह 10 तीए 30 के और लिखा कि 10 और 3 को जोड़ के कितना आ जाएगा तो दोस्तो 13 आ जाएगा तो दोस्तो जहाँ पर यह 13 लिखा है वहाँ पर आपको 10 प्लस 3 लिख लेना है यह पूरा प्रोसेस आपको संजमा आई गया होगा कि कैसे हमने तोड़ा तो दोस्तो इस 13 के स्थान पर हमें क्या लिखने लिला है 10 पलस 3 तो सबसे पहले हमने 6 गुणा 5 किया 30 आया 30 कैसे टुकड़े किये दोस्तो जिरह जोड़के 13 वह हुए 10 और 3 तो यह पता करने थे तो दोस्तो देखे यहां कितना है 5 X स्क्वार है माइनस दोस्तो यहां पर 13 है दोस्तो वहां पर क्या लिखा हमने 10 पलस 3 लिखा और यहां पर दोस्तो कितना एकस वाई और प्लस दोस्तो कितना यहां पर 6 Y स्क्वार और दोस्तो बराबर कितना 0 अब देखे करेंगे क्या दोस्तो देखे यहां पर कितना है 5x² अब देखे यहां की गुणा आप यहां करेंगे 10 में तो दोस्तो कितना 10xy अब देखे दोस्तो ब्रैकेट आप हटा दोगे तो दोस्तो ध्यान देगे इस बात पर मैंने पहले बताया कि अगर bracket हटाएंगे तो माइनस अगर बहार है तो किन बतलेगा तो दोस्त यहां माइनस आएगा अब इस xy की गुणा आपने किसमे की दस में करी और अब 3 में भी करनी है तो दोस्तो कितना 3xy और प्लस दोस्तो कितना 6y square दोस्तो अब देखें दोस्तो इसके बाद यहां पर 4 पद्री सेलेक्ट करेंगे दोस्तो पांच और यहीं और यहां पर दौनों से एकंश को मौन लिया technology 10 यह था नभी तotesません यहां घौना आया और एकस नहीं भी बतला क्या है एक्स इसक्या है और पांच समय है तो मतलब का था खुना अब देखिए यहाँ पैसे पांदूझी दस है दोस्तों यह कितना है All coupon है तो दोस्तों क्या बचेगा दो बचे गई थो फवाहि बचा तो अब देखे इसी तरीके से तीन है दोस्तों तो अगर तीन को 3 क्यों की 많은 ॰िया क्यों रिचा आ दोस्तों यह दो STRस्तों क्या बचा है और दोस्तों यह क्या बचा देखी तेन क्या दोस्तों तीन कोमन लेने के बाद 6 में क्या बचाएगा दोस्तो 2, 3, 2, 6 के साब से, अब देखें, यहां यहां है y स्कायर, इसका मतलब क्या है y गुना y, तो अगर एक y कोमन आया, तो दूसरा y बचा यहां पे दोस्तो, और बराबर कितना 0, इस परकार से चीज़े हुई, अब देखे यह वाले bracket इस तरीके से, दोस्तो, हमेंसे क्या आने चीज़, समान वरना हमारे factor जो है, गलत है, तो दोस्तो, इस bracket को आप कुमन ले लेंगे, तो दोस्तो, कितना हुआ, x-2y, और दोस्तो, यहां पे कितना, यहां पर क्या बचा है, देखें, 5x, और यहां पे दोस्तो, कित इतना हो गया, 2y, अब देखें, y बटे में ले लिए, तो दोस्तो, x बटे y, बरावर कितना बचा, केवल 2, अब इसके बटे में हमें क्या लिखना होगा, एक लिखना होगा, और इस तरीके से, हम क्या कहेंगे, कि दोस्तो, कि x अनुपात y कितना है, या 2 अनुपात 1, तो दोस्तो, यहाँ पे कितना है, 5x, और दोस्तो, आप देख पा रहे है, माइनस के 3y, और बरावर कितना 0, और जैसे कि हमने यहाँ पे माइनस को इधर भीच के पलस किया, दोस्तो, तो बिलकुल वैसे ही, 5x, बरावर कितना 2, 3y, अब यह बटे में, तो दोस्तो, x बटे y, इसका माइन कितना हुआ, x अनुपात, y का, तो 3 अनुपात, कितना, दोस्तो, 5, तो दोस्तो, 3 अनुपात, 5 भी आ है, 2 अनुपात, 1 भी आ है, दोस्तो, एक 2 question थोड़ा, बड़ा हो जाता है, बीच में, एक साइज के, आई जाता है, ऐसा, उमीद है पर आपको यह समझ में आया होगा तो बढ़ेंगे सवाल पर यह दोस्तो इस सवाल को समझते हैं और बढ़ेंगे ध्यान से समझ देंगे इस सवाल को विवばい ठोड़ा सा अलग है दोस्तों हिसाब बहुतहों कहा यदि ए अक्सर क्या करते हैं कि बही अनुपात के मान अपने हैं यह अपन ses लृ TAF हम कह सकते हैं कि A plus B बराबर कितना दोस्तों 6 कह सकते हैं और दोस्तों B plus C कि बराबर किसे कह सकते हैं हम 7 को कह सकते हैं इस तरीके से और दोस्तो इस तरीके से सही पलस ए बराबर कितना होता है आट होता है लेकिन दोस्तो यह मान हमने आपको कहा कि आपको तम मानने चाहिए जब आपको अनुपात का ही मान निकालना हो अगर किसी का वास्तिविक मान आपको निकालना हो दोस्तो और तब अगर आप इन अनुपात को ही इनका मान मान के चलेंगे तो आपका अनसर गलत ही होगा क्योंकि यह दोस्तो काट पीट के 6-7 आट आए हकीकत में यहां क्या था वो नहीं हमें बता सकते और दोस्तो इन सभी संख्याओं में से जो भी यहां रियल में रहा होगा उनमें से एक ही नंबर काटा गया होगा और वो संख्या कोई भी हो सकती थी जो यहां से कटी हुई है और अगर जब तक वह संख्या आपको नहीं पता लगे दोस्तों कि हैंसे काटा क्या गया है कौन सी संख्या इस जिससे हां भाग किया गया है दोस्तों तो तब तक आप सी का सही मान नहीं प्राप्ट कर सकेए अनुपात के हिसाएत त्यूहा आजाएगा लेकिन वोन इख माणों वह वास्तिक मानुनियों यूप आण यह 009 निकालनी है और दोस्तों यह पता होना भूसफन है कि यहां से आखिर क्या काटा गया है ऑनुपात बनाने के लिए आप छानते है अनुपात सबसे सरल आ सकता है कुछ भी आ सकता है दो जिब तक हमें लिए ना पते लगए कि वासिटविक मान कया है तब तकipsubt ए बीसी किसी का भी मान प entsprech नहीं जा सफेक़ दोस्तों इस के का माना निकालना परहत ज़रूर käyt और कहीं न कहीं examiner को पता था कि इस सवाल में कि का मान निकालना है इसलिए उसने इसके लिए हमें एक और मान दिया है कि यहां पर A A half A 25 plus B plus C plus C plus A ऐसे अर्म पता है ओर प्लस A ही आता तो दोय और भीडर प्लस B आता तो दोस्तो कितना प्लस के दो बी और उस तरीके से कितने डोस्तो दोस यह और दोस्तो गैंदेग्याता चाहते कि हमंऺगे है कि हम्ん से मान काटा गया है लेकिन दोस्तों से पहले देखिए यहां दो यहां दोस्तों सभी में क्या है दो मुझूद है और जो हर जगाँ उसे क्या लिया जा सकते हैं यहां पर गणित में कोमन ले लेते हैं दोस्तों तो यह तो अगया दोस्तों कोमन अब यहां क्या बचा दोस्तो A प्लस B प्लस C बरावर दोस्तो कितना 21 और दोस्तो कितना के और हम चाहते है के का मान निकालना अब के का मान तब निकल सकता है जब हमें पता हो किस का मान दोस्तो A प्लस B प्लस C जब तक किस का मान हमें ना पता हो दोस्तो इसे बटे में भेज़ गे हम के कामान निकाली भी पाएंगे इसलिए दिया गया है हमें A प्लस B प्लस T कामान 14 है तो दोस्ते हा रख दिने हम 14 तो देखें दोस्तों, 2 और दोस्तों, ये ब्रेकिट किस में है, गुना में ही तो मानना जाएगा तो गुना कितना दोस्तों है 14 है न चौदा आ गया और दोस्तों यह किस गुना में है और बराबर से दूसरी तरफ कहा है आप भाग में और दोस्तों एक केस बराबर कितना दोस्तों के ठीक अब देखें दोस्तों साथ यह एक केस साथ दुनी कितने दोस्तों 14 दोस्तों के का म कितना है दोस्तों 24 6 KC टों सीट ऑफ दोस्तो बड़ा हिर अच्छे समीश बात बता सकते हैं कि Вы whole घमान पता कर अब देखे दोस्तों 3 क्छाघए है का है कर सकते है च्छैंक है और कि यह च्छैंक है और कि मान कितना आ गया दोस्तो चार दुनी आट आ गया तो शबसे पहले दोस्तों हमने क्या करा अम यहां के क्या लगाया हम यह पता करना चाहे कि किस संग्हा से बहुत किया गया क्यों कि हमें इसी का पूरा यक्चुल मान अनुपातिक मानने चाहें, इसलिए दोस्तों हमने क्या करा, के लगाया, सब को जोड़ा, 21 के और दोस्तों इधर जोड़े, तो 2A, 2B, 2C, 2 को मल यह दोस्तों ए प्लस बी प्लस इ, जिस का मानने हमें चोदा दिया है, यह चोदा रखा दोस्तों किस को गुणा वाले को बटें भेज के दोस्त हमने पता किया के का मान थे हैं चार बटे तीन है और वो मान दोस्त हमने छे गुणा के यहां पर रखा और इस तरीके से ए प्लस बी का मान कितना है दोस्तो आठ अब बताओ दोस्तो पूरा मान कितना है ए प्लस बी प्लस ए कितन दोस्त्त T का मान क्या बचा बचा 14 में 60 जा कितना बचा 6 बचा दो तो जो तो सी का आंसर कितना आगे दो चैन और उम्मीद है यह सवाल आपको अच्छे से की लिए वहाँ दोस्तों तो बढ़ेंगे तो दोस्तों के साथ उपर भी होगा और सी के साथ नीचे भी और उसका फरक यहां नहीं पड़ेगा इसलिए बार-बार कहा है हमने कि दोस्तों ऐसी सिच्वेशन में के वगेरा लगाने क्या हो सकता नहीं जब प्रोपर मान हो जैसे कि पिछले सवाल में था उसमें लगाना उश्यक था दोस्तों यह का मान तीन हुआ वी का मान क्या रखेंगे दोस्तों चार रखेंगे और दोस्तों सी का मान क्या रखें अगले सवाल पर आई दोस्तों देखते हैं इस सवाल को इसमें कहा यदर एनुपात भी बराबर नोग गुना. इनुपात ङी डोस्तों यहां पर क्याल। विपक्ते कि hundred section 2 को Ayida together with यह मच्छे से जान लाने ठिक है ठिक है जोस्तों अर इसी का बटे लिखोगे तो अब बटे लिखना चाहिए ठीक है दोस्तों उम्मीद है वासन में आ गई है अब बताएगे दोस्तों इनुपात वी कमान नो ही हो जाता अगर साथ में यह नहों होता तो दोस्तों इसको इधर भेजना पड़ेगा अब तरीका क्या है गुणा में जो है एक है यहां पर बत में कि Casey करें तो आप अ append जानते हैं क्या अपर लेना पड़ेगा और अब बरभर कितना दोस्तों 2020ा क्या करना पड़ेगा वर मूर लेना पड़ेगा रहा हमें पता है कि नो किसका वर्ग है तीन Sunday के दिकना दोस्तों प боль है अनुपात लिकना है ये नूहीं ये अंसर है। दोस्तो। तो ए बटे अबहु है कांगा कितन goofy दोस्तो. स तीन हो गया आगर अनुपात होता तो फिलाल का अंसर और विशंधित है अपको किलिए